जहिन सातियो, इस वीडियो के अंदर आपको पता होगा समास का जो टॉपिक मैंने थियोरी करवा दिया है, इसके बाद में अब आपका जो प्रेक्टिस सैट है वो चलेगा, इसमें आपके 45 कोशन्स तक मैंने आपको करवा दिये, ठीक है, इससे पहला जो वीडियो है, हम अपने कोशन्स पर चलते, आप ट्राई करेगा, ऐसे समझेगा कि एजट इस वही पेपर है, जो आपके पेपर कोशन्स में आया था, चलिए, अब देखे, स्टार करते हैं, बखाई देरा हो आपको, यहापर आपको समास बताना है कि चार ओप्शन जो दो रखें, उनमे और द्वन्द समास में क्या होता है कि दोनों ही पद ब्रधान होते हैं, इसके बारे में आपको भैतरीन तरीके से जो है वो नौलेज है, इसके बाद में देखेगा यह लिखा है पंसेरी, पंसेरी का मतलब होता है कि पांच सेर, मतलब पांच किलो का समाहार, उसको बोलते ह तो यहां पर exactly जो answer हो जाएगा वो हो जाएगा पंसेरी ठीक है समझे बात आ रहा है कोई दिक्कत तो नहीं है बिल्कुल दिक्कत नहीं होना चाहिए आगी देखेगा आगी देखेगा आगी देखेगा यथोचित में कौन सा समास है क्या यथोचित जो लिखा हुआ है उसमें कौन सा समास है वो आपको बताना है मैंने आपको बता दिया था साफ साफ यहाँ अगर इसका संदी विच्छित करेंगे मतलब अगर इसका समासी विग्रे करेंगे तो क्या यथा प्लस उचित आ जाएगा क्या यथा प्लस उचित आ जाएगा तो यहाँ पर मैंने बता दिय दूसरा पद प्रदान होता है दिगु में पहला पद जो संख्या वाची होता है फ्लाल में इसका जो आंसर हो जाएगा वो बी वाला एकदम सही हो जाएगा ठीक है जिस तरीके से मैं अप्रोच लगा रहा हूं वैसे ही आपको अप्रोच लगानी है चलिए आगे पढ़ते है आगे देखेगा मुरारी शब्द में कौन सा समास है क्या मुर्यारी शब्द में कौन सा समास है देगो मुर्यारी सीधे-सीधे आपको इसे पढ़ने के बाद में आपको समझ में आ 지yyए मेनार जया जब इप कभी भगवान से प्रिदान होता है ठीक है इस चीजों को आप दोड़ा समझेगा ठीक है जो जाए तरह संख्या बाची में पहला साथ प्रता zit नहीं हो जाए आप्पर पता हो प्रत में पहले विश्य'dेश्ण नाथ फिर प्रता संग्य आता चली आप करम आरे के बहुत कम example जो है अभी तक मैंने आपको दिखाए लेकिन tension मत करें दिखा दूँगा गौरी संकर क्या गौरी संकर जो है सब्द में कौन सा समास है आपको पता होगा यह दोनों एक जैसे लड़का लड़की होता है ना माता पिता होता है वैसा ही यहाँ पर है गौरी संकर ठीक है मतलब दौँद समास में दूसरा पत्प्रदान होता है ठीक है चलिए आगे देखेगा आगे सवाल देखेगा आपको तत्पुर समास का उधान आपको बताना है पीता बर राज पुत्र रात दिन और हरी शंकर पहले आप देखियेगा, पहले आप eliminate करेगा रात दिन, क्या ये लिख रहा है ना राते दिन, राते दिन में योजग चिन आ गया मतलब यह तो यह कौन सा, यह आपका यह आपका जो होगा वो दन्द हो जाएगा क्या हो जाए दौन समास हो जाए इसमें राज पूतर का मतलब क्या होता है बता हूँ राजा का पूतर अब इसमें से आपको दिगू समास बताना है, और दिगू समास जैसे देखेंगे वैसे आपको पता होना चाहिए, कि इसमें directly संख्या वाचक जो होता हो पहले आता है, दशानन दस है, आनन जिसके वो तो रावन को बोलते हैं, और ऐसे में ये तो बहुवरी समास है, क्या, य तिमाई संक्या वाची है, तिमाई चोथा ये सब, तो इसमें directly क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, इस तरीके से आपको जो हो याद रखना है, आगे देखेगा, निम्डखिस में द्वन्द समास का उधारन नहीं है, इन में से कौन सा है, जो द्वन्द समास का उधारन नह जाएगा, दिन दिन जो है वो द्वन्द समास नहीं है, देखेगा, धन धान ये द्वन्द समास है, घर बहार द्वन्द समास है, हरी संकर भी द्वन्द समास है, हरी मतलब बोले तो विश्नु भगवान, ठीक है, विश्नु और संकर, इसे आप फोलेंगे हरी संकर को, तो अंकर खुलेगा और ऐसे में दौन समास हो जागा क्योंकि इन दौनों को और मतलब एक योजक्चिन से भी जोड़ा जा सकता है अच्छा दिन दिन क्यों नहीं हुआ जब भी कभी दौनों यह रिपीट हो रहा हो क्या जब यह दौनों रिपीट हो रहा हो एक ही सब अगर है नहीं तो मैं कल की वीडियो मेंट कर दूँगा अगर एक ही पद मतलब एक ही संग्या आगे भी रिपीट हो जो है योजक्चिन से ही क्यों ना जुड़ी हो तो फिलाल में इसका एक्जैक्ली आंसर क्या हो जाएगा यह हो जाएगा चलिए आगे देखेगा आगे ओन से खोलने पर फिट किसमा सोटा है प्रडरा प्रदान नहीं होता है ठीक है चलिए आगे देखेगा आगे बढ़े थे बैत्री तरीके से आपको बताए जा रहा है था क्या भूल न जाए देखेगा पूछ रखा है कि यथा इसतान सब्द में कौन सा समास है इसलिए बारवार रिपीट कराने का मेरा उद्देश ही यह है कि आप भाई एकदम गलत ना करें आपको मैंने बता दिया था अब देखो यथा बताया था ना यथा अगर स्टार्टिंग में आ जाए तो अब यह भाव समास होता है मैं बारवार रिपीट क्यों करवा रहा हूं क्योंकि पेपर में कई कई सवाल बनी हुए यथा से इसलिए मैंने इसकी डेफिनेशन में यथा जोड़ दिया है अब देखो कर्मधारे में क्या होता है पहले पहले आपको जो है देखने को मिलेगा क्या विशेशन फिर संग्या इसके बार में दिगू में आपको संख्या वाचक देखने को मिलेगा तो फिलाल में इसका आंसर क्या हो जाएगा बताओ इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका सी वाला हो जाएगा आगे आगे सवाल देखे, दसानन में कौन सा समास है, बहुत सिंपल है, दस है आनन जिसके मतलब रावड, और रावड मतलब एक तरह से तीसर आर्थ निकाल दिया, तो कौन सा समास हो जाएगा, यह बाहुवली समास हो जाएगा, ठीक है, और दिगु समास में पहला जो पद है, वो पता होगा ठीक है तो यह बहुली हो जाएगा मतलब W वाला आंसर हो जाएगा दिक livres अपना पर आया और यहां पर योजक्ष्ण भी लगा हुआ है तो हैसा आपको जब उल्टा सा सासितक दिखाई दिखाई दिया देदान divine समास नों नहीं और ततप्रू समाज पत पार पिर्ण हो आगे दिखेंगी कि आगे दिखेंगा अगे आज 這ए मन से पहले पर उपसर्ग नजर आ रहा है और ऐसे में सीधे सीधी वात है अब उपसरक्त पहला पद तो होगा नहीं तो इसमें बचा हुआ पहला पद कौन बचेगा जीवन तो इसमें पहला पद प्रदानों वो अभेभाव समास होता है मतलब डी वाला इसका एक्जेक्ली आंसर हो जाएगा मातर हुं मतलब मतलब कारक देखाई देरा है मतल इसमें ततपुरुस समास हो जाएगा आगे देखेएगा आगे बढ़ी बैठी सवाल और आपको देखने को मिलेंगे Akal Pidit क्या इसको अगर लिखेंगे तो क्या लिखेंगे अंब यहां पर क्या गया, कारक आ गया जब भी कारक आ जाए गा, करण से ठीक है तो करण तत्थो मिस्फूपूच समाश होगा तो ऐसे में यहां पर कौन सा समाश होजेगा तो यहां पर कर्म धारे समास होता है, क्या होता है, कर्म धारे समास होता है, तो यहां पर C वाला exactly answer हो जाएगा, आगे देखेगा, यह आप बताएगा, चारों को पढ़ लीजेगा, और इसका exactly answer हो जाएगा, ततपुरस हो जाएगा, मतलब मरने के बाद अच्छे लोक में जा यह आप देखे, आगे देखे、 क्या लिखा हुआ, नया, नया है जो योगक, तो है जो यहाँ पर आगे है, मतलब वहाँ पर कर्मधारे अजाएगा, किया जाएगा, कर्मधारे आजएगा, यह आपको बता रखा है, मैंने इसमें टेंस्टं वाली बात नहीं, आगे देखे, निर विवाद में कौन सा समास होगा, यहां पर देखो निर लिख रहा है, क्या लिख रहा है यहां पर निर लिख रहा है, और निर मतलब यहां पर एक उपसर का कार कर रहा है, तो निर प्लस विवाद, क्या निर प्लस विवाद, और यह हो जाएगा आपका, अब यह भाव सम अपको समझ में आ रहा होगा, कोई भी दिक्कत नहीं लेना, एसे ही सवाल आपके पेपर में आते हैं, इनको आपको याद करना होता बेसेखली अब देखे पत जड़ क्या पत जड़ में कौन सा समास है ये सवाल मैंने आपके लिए रखा था जब मैं इसे टाइप करवा रहा था उस ताइम पर मुझे पता था कि इसमें बहुत वच्चे जो हो कमेंट करेंगे मतलब गलत करेंगे तो मैं चाहता हूं कि इसका आंसर जो आ होता है ख़्यकि होता न सब्सक्रम को तो खरण से और एक औरी संप्राण की लिए तो बशर्यास की नाम लिख देते हैं वहीं नई वाली भात नहीं है ठीक अचलिए आजए आगे देखेगा आगे देखेगा अब देखेगा आपको एक definition type के कुछ सवाल मिलते हैं जिनको आपको exactly answer देना होता है तो आपको परिवाशा भी जो है वो पता रहना चाहिए जैसे एक question पूछा गया सवाल है ये था कि किस समास का समस्त पद मतलब पूरा का पूरा पद क्रिया विशिशन का क कारे करता है तो वो कौन सा समास है अगर आपको याद नहीं है तो मतलब रहे जाएगा समास मैंसे जो चीज़ें जरूरी है वो मैंने आपको बता दी है तो basically definition भी आपको पता रहना चाहिए कि क्रिया विशिशन का काम कौन सा पद करता है अब देखेगा आपने समास विग् नहीं किया तो गडबड़ हो जाएगा क्या हो जाएगा गडबड़ हो जाएगा आपको इस तरह की कोई भी गलती नहीं करनी है जहां पर आपका नम्मर कट जाए क्या नम्मर कट जाए आगे देखेगा आगे पूचा है जिस समास में पूर्व पद गौन और उत्तर प्रद तक दोनों के दोनों परदान हो जाएंगे तूक रड़ाई दोनों प पच्छों में हैं बहुवरी समास में जिसमें पहला पद संख्या बाची होता है अगर आपको ये सब याद है, रिमीजन करते रहेंगे, तो भाई आपको दिक्कत नहीं होगा. ठीक है आगे देखे नील कंट सब्द में कौन सा समास है बताईगा नील कंट सब्द में कौन सा समास है अगर आपको पता हुआ नील कंट भगवान को बोलते हैं ठीक है नील कंट जिनका जो कंट था वो नीला पड़ गया था जहर पीने के बाद में बताईए वो कौन सा समास ह ये तो बगवान जी है बई, तो बगवान जी है मतलब भवरी समास हो जाएगा, ऐसा पद जिसमें कोई भी पद प्रदान नहीं हो, ठीक है, कर्मधार जिसमें दूसरा पद प्रदान हो, कि कोई ततप्रोस का पाट है, दिगु समास जिसमें पहला पद संक्या वाची हो, अब तरंग को मुझे बताना है। तरंगा शब्द के बारे में आपको देगों तरंगा आपको तीन रंगों से मिलकर के जो बनता है ओजंटा तरंगा हुमारे देज का होता है। ठीक है तो अब एक तो उप्षनीज़ में बहुवरी समास बन जाएगा। और एक बन जाएगा क्यो रूहों की बात कर रहा है तो फिर दिघू समास लगाना होगा इस में दोनों ही समास है लेकिन लेकिन चौर्इस कौन सा होगा और डीखेगा अगर दोनों को अगर देखेंगा आगे देखें मेरे भाईि आप और पूछा है कि भर पेट में कौन सा जो है वो समास देखेगा आप इसी लिखहेंगे तो भर ओर पेट क्या भर ओर पेट आपको पता इससे पहले अभी आ रहा है, सीथी सीथी बातने जहां पर आप इआ जाये, आप अभी भाव समास हो जाएगा आगे देखेगा आगे आपसे पूछा के स्वर्ग प्राप्त में कौन सा समास हो जाएगा स्वर्ग प्राप्त मिला स्वर्ग को प्राप्त क्या खोलेंगे तो स्वर्ग को प्राप्त हो जाएगा और जहाँ पर भी जहाँ पर भी एक कौन सा हो जाएगा यह हो जाएगा कर्म ही वाट सवास है स्वर्ग में प्राफ्ट को प्राप्त अैस में जहां पर याप अधी थी ऑड़ होगी तो इसी तरह से जाद राखना गgen वहां में पर पाची हो जाए पहला पद बहुवरी मतलब जिसका तीसरा पद प्रदान हो कोई भी प्रदान नहीं हो अब जिसका पहला पद प्रदान हो तो इस सब को रिवीजन याद करना है अब यह समास में जिसका पूरा पद जो होता हो क्रिया विशेशन का काम करें चले जिस समास में विशेशन और उत्तरपद विशेश से होता है किस प्रकार का समास होता है भाई बार बार में इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि बार बार सवाल आते हैं इस लेंग्वेज से सवाल आते हैं इसलिए उस लेंग्वेज पर आपकी पकड़ जरूरी है एक बात था है, मैं बार बार बोल रहा था, जब भी बता रहा था, वह देखो पहले विशेशन फिर संग्या, क्या पहले विशेशन फिर संग्या, संग्या कोई तो विशेश बोलते हैं, संग्या कोई तो विशेश बोलते हैं, तो बस सीधे सीधी बात है, विशेशन संग्या इनमें से कौन सा कथन गलत है समास के संधरम में इनमें से कौन सा कथन गलत है अब इसको वही कर सकता है जिसने मेरी हर बात को सुना होगा जो मैं explain करना हूँ उसको सुना होगा बहुवरी समास में दौनों पद गौण होते है मतलब वो कहना इसमें गलत बताना है ये तो एकदम सही बात है गौण का मतलब जो useless हो ऐसे आप समझेगा ठीक है तो ये तो बिलकुल जो है वो ये तो बात लखी गई वो एकदम सही है अभीवाव समास में पूरू पद की प्रधानता होती है और समास पद अभी होता है ये भ जो जो सी वाला है ये इसका गलत आंसर हो जाएगा चली आगे देखेगा येस जो कुच अजीब सही हो गया मतलब इसके आठ कौने हो आठ कौने आगया मतलब उसे संख्या बासिया ना और जहांपर भी संख्या बादि आजएगा वहां पर सीदे सीधे बाते वहां पर दिगू समास आ जाएगा तो इसका exactly answer जो है वो वो आपका दिगू समास हो जाएगा, कोई दिक्कत नो दिक्कत लेकिए प्रेम सागर में कौन सा समास है प्रेम सागर में इसमें आप लिखेंगे तो ये क्या लिखेंगे बताओ प्रेम का सागर, क्या लिखेंगे बताओ प्रेम का सागर, सीधे बाते कारक बिवक्ती आ गया, मतलब तत्पूर समास हो गया अब एक वार में बता देता हूँ बहुबरी समास ऐसा समास जिसमें कोई पद प्रदान नहीं हो द्वन्द समास ऐसा समास इसमें दोनों पद प्रदान हो तत्पुर समास ऐसा समास जिसमें दूसरा पद प्रदान हो और दिगू समास ऐसा समास जिसका पहला पद संख्या बाची हो फलाल में इसका exactly answer जो होता है वो जो होता है B हो जाएगा चलिए आगे चलिएगा चलिए खतम हो गया चलिए दोस्त अब उमीद करता हूँ आपको बहुत किस समझ में आया होगा बहुत सारी examples आपनी उनका practice किया होगा अप लगातार practice करते रहे जब तक आपका exam नहीं खतम हो जाता ठीक है कोई भी topic जिसका value है आप दे के बिना हिंदी के बिना GKGS के बिना मैच के बिना रीजनिंग के नहीं कर पाएंगे ये बड़े important factor लेकिन उसमें से हिंदी एक बड़ा factor है हिंदी आपका scoring subject है और जब भाई score नहीं बनेगा तो पर आप क्या करेंगे येस और नो अपना ध्यान रखेएगा वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को subscribe कर लेजिएगा अगर आपके मन में कोई सवाल है तो जरूरा पूच्छ लेजिएगा आपका स्वागत है मिलतव हम आपको नेक्स वीडियो के साथ वीडियो को देखने के लिए आप सब का बहुत बहुत शुक्रिया